हाई फ्रेंड्स वेल्कम टो माई चैनल अंजू क्रियेशन तो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए लेके आई हूं सिंगल कलर का एक बहुत ही सुन्दर डिजाइन और बहुत ही आसानी से बन भी जाता है और देखने में भी प्यारा लगता है तो चलिए देड़ना करते हुए ये डिजाइन बनाना स्टार्ट करते हैं तो इस डिजाइन को बनाने के लिए देखिए हमें यहाँ पे फंदे थ्री के मल्टिपल में लेने हैं और उसमें प्लस टू एड़ करना है तो जो दो फंदे हमारे जो रहेंगे वो हमारे एजिस्ट करते हैं बनाना तो देखिए यह हमारी पहली सलाई है इसे हम पूरा सीधा सीधा बुनेंगे तो यह देखिए पहली सलाई कंप्लीट हो गई हमारी अब यह देखिए दूसरी सलाई है इधर से हमें इसे पूरा उल्टा बुनना है तो यह हमारा रॉंग साइड है इसे हम पूरा उल्टा बुलने तो पहला फंदा तो स्लिप करेंगे उसके बाद जितने भी फंदे हैं सबको उल्टा बुनेंगे यह दूसरी सलाई भी बनकर कंप्लीट हो गई है अब यह तीसरी सलाई है यहीं पर देखिए हमें अपना डिजाइन डालना है तो पहला फंदा तो स्लिप करेंगे उसके बाद देखिए यह तीन फंदों का डिजाइन है तो यह दो फंदे छोड़कर जो तीसरा वाला फंदा है इसके देखिए हम ऐसे बीच में से फंदा उठाएंगे इस तीसरे वाले फंदे के यहाँ से देखिए बीचो बीच से और इसे देखिए सीधा बुनेंगे यह ऐसे यह हमारा देखिए ऐसे डिजाइन बनेगा यह और यह जो दो फंदे हैं इसे हम सीधा बुनेंगे और यह वाला जो फंदा है इसे हम ऐसे गिरा दें तो यह हमारा एक डिजाइन बन गया फिर उसके बाद देखिए सेम चीज हमें रिपीट करनी है यह दो को छोड़ करके यह तीसरे वाले में से यह ऐसे फंदा बनाना है और इन दोनों को सीधा बुनेंगे और इसे ऐसे स्लिप कर देंगे फिर यह दो को छोड़ कर तीसरे वाले में से नीचे से फंदा बनाएंगे और यह दो को फिर सीधा बुनेंगे और जिसमें से हमने फंदा बनाया था उसको हम ऐसे स्लिप कर देंगे तो यह देखिए ऐसे डिजाइन बन रहा है तो यही चीज़ देखिए हमें पूरे सलाई में करना है और यह लास्ट ओला फंदा है इसे हम सीधा बुल लेंगे तो यह हमारी देखिए तीसरी सलाई भी कम्प्लीट हो गई है अब इधर से देखिए यह हमारी चौथी सलाई है इसे हमें देखिए पूरा उल्टा बुनना है तो यह पहला फंदा स्लिप करेंगे उसके बाद जितने भी फंदे हैं उसे हम उल्टा बुन लेंगे यह जो फंदा हमने बनाया था इसे भी हम उल्टा बुनेंगे ये चौती सलाई रॉंग साइड से बनकर कम्प्लीट हो गई है और ये देखिए हमारा राइट साइड में ऐसे डिजाइन है ये अब इधर देखिए यही चार सलाईया हमें वापस से रिपीट करनी है तो पहले आप ये सलाई पूरा सिधा बुनेंगे फिर उधर से जब रॉंग साइड में आएंगे तो उधर से हमें पूरी सलाई उल्टी बुननी है तो ये दो सलाईया पहले आप सीधे उल्टे की बना ले ये उल्टे सीधे की यहाँ पे दो सलाईया हमने बना ली है यानि छे सलाईया हमने टोटल यहां से यहां तक बना ली अब ये साथवी सलाई है, सेम हमें तीजरी सलाई की तरह ही से बनाना है, पहला फंदा तो Slip करेंगे, उसके बाद ये तीन फंदों में से ये जो तीजरा वला फंदा है, इसके नीचे से हम लेते हुए एक फंदा बनाएंगे, और फिर इन दोनों को सीधा बुनेंगे और इस वाले को स्लिप कर देंगे ये जो हमारा डिजाइन है एक डिजाइन के ज़स्ट उपर ही दूसरा डिजाइन भी बनेगा फिर देखिए ये तीन फंदे हैं इन तीनों में से तीसरे वाले में से नीचे से पंदा बनाएंगे और फिर इन दोनों को भी सीधा बुनेंगे और इसे स्लिप कर देंगे तो ऐसे ही करते हुए देखिए हम ये सलाई भी कम्प्लीट कर ले ये सलाई भी देखिए कम्प्लीट हो गई है अब हम रॉंग साइड में आ गए और ये आठ भी सलाई है तो इसे हमें पूरा उल्टा बुलनेना है तो इधर से यह wrong side भी बना लिया है हमने उल्टा उल्टा और यह देखिए अब हमारा design बनकर ready हो गया है तो यही स्यार सलाहियां हमें repeat करते हो इस design को बनाना है तो friends देखा आपने कितना easily और कितना सुन्दरी design बन गया और इस design को आप किसी भी woolen project में use कर सकते हैं जैसे baby cap हो या फिर gen sweater हो उसमें यह और ज़्यादा प्यारा लगेगा तो friends कैसा लगा आपको मेरा ये वीडियो मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बर आये हैं तो please मेरे चैनल को subscribe करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें thanks for watching